हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और ये वीडियो आप देख पा रहे हैं, ये केमिस्ट्री के लिए मैं जो आपको कुछ चीज़ें समझाने वाला हूँ। न्यू ब्लू, blueprint के आधार पर जो केमिस्ट्री का सिलेबस है उसको मैं आपको समझाऊंगा। सभी बच्चों का कमेंट है और डेली व्हाट्सएप पे इतने सारे मैसेज आते हैं। मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि मैं सारी वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। सभी बच्चों का ये कहना है कि सर हिंदी मीडियम से इस पे जो रिड्यूस सिलेबस है वो नहीं दिया हुआ है, इंग्लिश मीडियम से दे के रखा है कि ये, ये चैप्टर में से ये टॉपिक्स हटा दिए गए हैं, उनको आप हिंदी में कन्वर्ट करके आप पूरा बताइए। तो फ्री हाल आज जितना हो सकता है बताऊंगा, पूरा सिस्टमेटिक जानकारी दूंगा और फिर क्रम से चैप्टर वाइज चैप्टर क्या क्या पढ़ना है क्या क्या नहीं पढ़ना वो चीज़ें आपको मैं कंप्लीट कराऊंगा। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं स्टूडेंट की यहाँ पे जो आपका सिलेबस है उसमें जो blueprint में देख सकते हैं दो अंक, तीन अंक, चार अंक और पाँच अंक, मतलब प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर के जैसे ही एग्जाम में पेपर आएगा। इतना क्लियर हो गया, समझ गए। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है ना, एक अंक के क्वेश्चन, दो अंक के क्वेश्चन आएंगे। बहुविकल्पी प्रश्न, बहुविकल्पी एक नंबर के ही रहते हैं स्टूडेंट, ध्यान रखिएगा। तो बहुविकल्पी भी आपके प्रश्न पूछे जाएंगे जिसमें से एक नंबर के क्वेश्चन रहेंगे। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर, सबसे बड़ी बात यह है स्टूडेंट, जैसे चैप्टर वन में क्या क्वेश्चन और आंसर तैयार करना है कि ओनली ऑब्जेक्टिव तैयार करना। यहाँ से blueprint से ये एक बहुत बड़ा फायदा हो चुका है कि किस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव आएगा, किस चैप्टर से ऑब्जेक्टिव नहीं आएगा। जैसे चैप्टर वन से आप देख पा रहे हैं दो नंबर का बहुविकल्पी और एक वाक्य में उत्तर दो नंबर का, अर्थात एक अंक के ही चारों क्वेश्चन रहेंगे। यहाँ पर जो चार क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो सभी के सभी, जो भी चार क्वेश्चन है आपके पास, वो सभी के सभी एक एक अंक के क्वेश्चन, अर्थात चार क्वेश्चन स्टूडेंट पूछा जाएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं एक एक अंक की। तो चैप्टर वन में से अब केवल आपको ऑब्जेक्टिव तैयार करना है, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन तैयार करने हैं। ठीक है, जो जो टॉपिक्स रहेंगे उनके भी मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा, लेकिन अभी फिलहाल आप यहां से समझें। अब जैसे प्रीवियस आप लोग देखे होंगे कि जो क्वेश्चन पेपर आपके पास नेट में अपलोड था वहां पे चैप्टर टू में विलयन की बात कर रहा हूं, विलयन में भी बीस से पच्चीस ऑब्जेक्टिव थे, बाद में चलकर चालीस ऑब्जेक्टिव दे दिए गए थे। लेकिन अब वहां पे आप देखेंगे कि स्टूडेंट जो आपका क्वेश्चन बैंक था उस पर ऑब्जेक्टिव था, अब वहां से आप ऑब्जेक्टिव तैयार नहीं करेंगे क्योंकि पांच अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा, पांच अंक में एक दो अंक और एक तीन अंक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कुल मिलाकर के ये जो विलयन वाला चैप्टर से है, आंकी क्वेश्चन भी मोलरता, फॉर्मलता, मोलरिटी जो भी है स्टूडेंट, ये सब टॉपिक है, राउल्ट का नियम वगैरह वगैरह जो भी है, यानी टू क्वेश्चन आपके यहाँ पे है ना रहेंगे और एक आपका कितने नंबर का, दो अंक का और तीन अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये हो गया आपका चैप्टर टू का। ठीक है, सभी चैप्टर को आप समझते चलिए। विधिवत आपको समझा रहा हूं, चैप्टर थ्री से ऑब्जेक्टिव नहीं आएंगे। अब चैप्टर थ्री के भी ऑब्जेक्टिव नहीं, जबकि क्वेश्चन बैंक में सभी चैप्टर के ऑब्जेक्टिव दे के रखे थे, क्वेश्चन बैंक में सभी चैप्टर के ऑब्जेक्टिव पढ़ने थे, लेकिन चैप्टर टू और थ्री के ऑब्जेक्टिव अब आपको इस वर्ष नहीं पढ़ना है। एनुअल एग्जाम के लिए चैप्टर टू और थ्री के ऑब्जेक्टिव बिल्कुल नहीं पढ़ने हैं। यहां पर आगे चलकर देखें, चैप्टर फोर की बात करें, चैप्टर फोर रासायनिक बलगतिकी, इसमें स्टूडेंट एक अंक का क्वेश्चन रिक्त स्थान में पूछा जाएगा और एक अंक का क्वेश्चन एक वाक्य में, मतलब दो ऑब्जेक्टिव यहां से पूछे जाएंगे और एक तीन अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा। ठीक है, प्रथम कोटि का अभिक्रिया का व्यंजक हो सकता है, द्वितीय कोटि का अभिक्रिया आंकिक क्वेश्चन भी हो सकते हैं, अनुसंगता अभिक्रिया की कोटि में अंतर हो सकता है, परमाणुकता एक कोटि द्वितीय कोटि, ये सब टिप्पणी पे आ सकते हैं। ठीक है, तो यहां से क्वेश्चन बनेगा ऑब्जेक्टिव, वो भी दो अंक का। इसके बाद आपका सतह रसायन है, सतह रसायन चैप्टर फाइव में यहां से आप देखें एक दो अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा और ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे। ठीक है, पहले क्या होता था, यहां से ज्यादातर स्टूडेंट आपके पास ये सेम रहता था, मतलब ज्यादातर दो अंक के क्वेश्चन पूछे जाते थे, यहाँ पे दो अंक ऑब्जेक्टिव ऐड कर दिया गया है। इसके बाद जो चैप्टर सिक्स में था स्टूडेंट, आप लोगों को धातुओं का निष्कर्षण वो हटा दिया गया है। पी ब्लॉक का तत्व सीधे अगला चैप्टर पी ब्लॉक का तत्व है, ये पी ब्लॉक के तत्व में यहां से भी आप देख पा रहे हैं एक अंक का यहाँ पे, फिर आपका यहाँ पे दो अंक का स्टूडेंट देख पा रहे हैं, फिर दो अंक का यहाँ से ऊपर सॉरी सही जोड़ी है, मतलब अच्छा तो देखिए यहाँ पर जो आपका कौन सा पी ब्लॉक के तत्व में से आठ अंक के क्वेश्चन पूछेंगे, एक पांच नंबर क्वेश्चन पूछा जाएगा, सही जोड़ी और आपके पास क्या है एक अंक का क्वेश्चन और एक पांच अंक का क्वेश्चन पी ब्लॉक से। डी और एफ ब्लॉक के तीन अंक का क्वेश्चन है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे तीन अंक का क्वेश्चन, यहाँ पे ये डी ब्लॉक है, सॉरी डी ब्लॉक है, डी ब्लॉक का तीन अंक का क्वेश्चन, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दो अंक, रिक्त स्थान की और सही जोड़ी। अब ये मत सोचना कि हमको सही जोड़ी नहीं पढ़ना है, ऑब्जेक्टिव नहीं पढ़ना है, रिक्त स्थान में कोई भी क्वेश्चन कैसे भी बना सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में ये होता है जिसे सही विकल्प में देके रखा है, आप सोचो ये सही विकल्प तो आना नहीं, रिक्त स्थान आना है, तो ये कंफ्यूज मत रहना, सही विकल्प को भी रिक्त स्थान में बनाकर दे सकता है, इसलिए आप लोगों को अच्छे से मेंटेन करना। ओके, अगला आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर आपका एट उप सहसंयोजी रसायन है, है ना, छह नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस प्रकार से आप ब्लूप्रिंट तो समझ गए होंगे। अच्छा, जो पहले जो रिड्यूस सिलेबस था उसमें जो है आपका दैनिक जीवन में रसायन चैप्टर 16 ये भी आपका था, लेकिन अब ये भी हट चुका है, ध्यान रखिएगा ये भी हट चुका है। कुल मिलाकर तीन चैप्टर हट गए हैं, ध्यान दीजिएगा। एक तो बहुलक, एक बहुलक चैप्टर था जो आपका लगभग स्टूडेंट कौन सा चैप्टर था, पंद्रह चैप्टर था जो भी रहा होगा, ये बहुलक पंद्रह और सोलह ये हट गया है, और आपका चैप्टर फाइव हट गया है। चैप्टर फाइव में क्या था आपका first sorry chapter six, chapter six हटा है, इसमें था धातुओं का निष्कर्षण, तत्वों का पृथक्करण, है ना, ये सब चीजें। तो ये हो गया आज का कुछ जानकारी। पेपर आपका प्रीवियस ईयर की बात ही आएगा और लगभग लगभग ये ब्लूप्रिंट अब डिलीटेड नहीं होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट इसमें जो पूरा सिस्टमेटिक रिड्यूस सिलेबस के बारे में दे दिया गया है। तो अब आप लोग इसे अच्छे से समझें, अच्छे से तैयार करें, ठीक है। मैं आपके लिए स्टूडेंट हर चैप्टर, प्रत्येक चैप्टर का अलग-अलग कहेंगे तो अलग-अलग, या कि दो तीन चैप्टर का एक साथ कौन-कौन सा टॉपिक हट गया है उस पर मैं पूरा वीडियो बनाने के लिए तैयार हूं। बस आप लोग मेहनत करते रहें, आपके लिए मैं हेल्प करता रहूंगा। अभी एक दो दिन इसलिए थोड़ा सा वेट कर सकते हैं इसके बारे में, क्योंकि हो सकता है डिलीट हो जाए यार, कभी भी भरोसा नहीं है कब क्या हो जाए। पुराने रेडियो सिलेबस को हटा दिया गया है, एमपीपीएससी वेबसाइट पर नहीं मिलेगा, इसलिए आप लोग अच्छे से तैयार करें। बाकी हम आप लोगों का हेल्प करेंगे। जो भी नया टॉपिक्स ऐड हो गया, जो मैंने नहीं पढ़ाया है, उसे भी कंप्लीट कराऊंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं। जी हाँ मेरे भाई, आपको भी थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा यार। मैं ये नहीं कह सकता कि हंड्रेड परसेंट मैं दे सकता हूँ। कोई भी टीचर यदि कह दे कि हंड्रेड परसेंट मेरा दिया हुआ आएगा तो ये गलत बात है, क्योंकि स्टूडेंट का दस परसेंट खुद का मेहनत होता है। यदि आप नाइन्टी परसेंट लाना चाहते हैं तो कुछ आपको भी मेहनत करना पड़ेगा। एट्टी परसेंट तक मेरा रहेगा, टेन परसेंट आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो ये रही छोटी सी वीडियो, पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।